तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में यार सिर्फ एक कोड कर पाने से काम नहीं चलता है, उसके अलावा और भी आपके कोड बेस में सौ चीज़ें होती हैं जो आपको करनी पड़ती हैं या फिर जो बैकग्राउंड में होती है आपको पता नहीं होता। तो वो सब आपका काम जो करते हैं ना वो होते हैं आपके build tools. Front end specific build tools की बात करूँ तो ये लिस्ट आप देख पा रहे हैं, ये इतने टाइप के टूल्स जो होते हैं बैकग्राउंड में आपके सारे के सारे जो रिपीटेटिव टास्क होते हैं या बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं वो करते हैं और आपके काम को ऑटोमेट करते हैं। तो चलिए इस वीडियो में डिटेल में देखते हैं कि ये build tools क्या होते हैं और एक फ्रेशर को एक जॉब के लिए कितने आने चाहिए। तो जी फ्रंट एंड में ना build tools तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहला आपका लिंटर्स एंड फॉर्मेटर्स, दूसरा आपका टास्क रनर्स, तीसरा आपका मॉड्यूल बिल्डर्स। तो तीनों की ना अलग अलग जगह अलग अलग टाइम पे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आती है। कोई आपका कोड लिखते टाइम यूज होता है, कोई आपकी जो पूरी डेवलपमेंट है जब आप सर्वर रेडी करते हैं उससे लेकर आपका लाइव अपडेट करते रहते हैं उसे चेंजेस करने पे तब यूज़ होता है, कोई आपका जब उसको लाइव लेके जाते हैं ना प्रोडक्शन में तब यूज़ होता है। तो डिटेल में मैं इनके बारे में बताऊंगा जितना एक फ्रेशर को जरूरत है। बाकी एक फ्रेशर को ना ये सारे टॉपिक जरूर पता होने चाहिए कि कैसे कैसे काम करते हैं और क्या क्या होते हैं, क्योंकि इंटरव्यू में से इतना ही पूछा जाएगा एज अ फ्रेशर आपसे। जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस लोगे इसमें आप प्रैक्टिकली इसको यूज़ करके एक्सपेरिमेंट करके और डीप डाइव जा सकते हैं। चलिए फर्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, लिंटर्स एंड फॉर्मेटर्स। तो सबसे पहले बात करते हैं जी लिंटर्स की। तो लिंटर्स ना यार आपके जब आप कोड कर रहे होते हो, आप टाइप कर रहे होते हो, उसके टाइम पे जो भी आपके बग्स आ सकते हैं ना वो आपको हाईलाइट करके आपको बोलता है कि आप इसे फिक्स कर लो। बग्स कुछ भी टाइप के हो सकते हैं। सबसे पहला तो यार आप टाइपिंग मिस्टेक कर दो या फिर आपको सिंटेक्स ही गलत लिख दो, वो चीज अवेलेबल ही ना हो। तीसरा हो गया इसके बाद यार कि लॉजिकल में जाए तो मान लो आपने कोई फंक्शन बना रखा है, उसमें आपने कोई फॉर लूप लगा रखे है पंद्रह बीस या फिर एक के अंदर एक नेस्टिंग कर रखी है। तो लिंटर्स में हम लिमिट सेट कर सकते हैं कि यार चार पाँच से ज़्यादा या दस से ज़्यादा आप इतनी कॉम्प्लेक्सिटी के फंक्शन लिखने ही मत दो, अलाउ मत करो, तो वो वहाँ पे वो एरर थ्रो कर देगा। या फिर आप मान लो आपने कोई वेरिएबल यूज़ कर रहे हो डायरेक्टली बट आपने वो कोड में इंपोर्ट ही नहीं किया है, या फिर वो फाइल इंपोर्ट ही नहीं करी है पैकेज वगैरह जो आप यूज़ कर रहे हो, तो ऐसे ऐसे एरर्स वो आपको जब आप कोड कर रहे होगे तभी बता देगा। या फिर आपने कोई फंक्शन वहाँ पे आपने कॉल कराया बट फंक्शन को दो तीन चीज़ें चाहिए, तो वो पहले आपको बताया था कि यार ये फंक्शन अगर आप कॉल करा रहे हो तो आपको ये तीन चीज़ें भेजनी भेजनी पड़ेगी और उनके क्या क्या टाइप्स होते हैं, जिससे कि आपके जो टाइपिंग के टाइम पे वो बग्स है वो आपके फिक्स हो जाएं और बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो सबसे ज़्यादा जो मार्केट में फेमस है ना वो है आपका eslint या और जे एस लिंट। तो eslint जो पैकेज है वो ही बहुत ज़्यादा यूज़ होता है Prettier के साथ। तो Prettier हमारा उसमें आता है फॉर्मेटर्स में, उस पर भी थोड़ी देर में बात करेंगे। तो eslint की कॉन्फ़िगरेशन एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हैं। तो ऐसी कॉन्फ़िगरेशन कुछ देनी पड़ती है। उसके बाद वो आपको क्या करता है कि यार आपको जैसे आपने कोई वेरिएबल के नेमिंग इस फॉर्मेट में ही होने चाहिए कैमल केस में वगैरह में, तो वही अलाउड होंगे। यही ग्लोबल वेरिएबल है, ये डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो, यही अलाउड होंगे। या फिर आप कोई कंसोल वगैरह आप कोड में नहीं रखना चाहते प्रोडक्शन में, या डिबग वेरिएबल आप नहीं डालना चाहते कुछ प्रोडक्शन में, तो वो सब वहाँ पे वो हैंडल कर लेता है। ठीक है।
तो जैसे कि फॉर्मेटर्स की बात करूँ ना, तो फॉर्मेटर क्या करता है यार, आपका ना एक कोडिंग का स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है कि हमें ये फॉर्मेटिंग करनी करनी है कोड की, हमें इतना मैसी कोड नहीं चाहिए। तो हर एक डेवलपर का लिखने का स्टाइल, स्पेसिंग करने का स्टाइल अलग होता है। कोई टैब्स यूज़ करता है, कोई स्पेस यूज़ करता है। मुझे कमेंट में बताना आप क्या यूज़ करते हो। आ, मुझे टैब्स पसंद है, ठीक है। या फिर हो सकता है कोई लाइन जंप्स यूज़ नहीं कर रहा है या फिर कोई कमेंट्स वगैरह डाल रहा है, तो प्रॉपर फाइल बहुत मैसी सा ना हो जाए, एक स्पेसिफिक सबको एक तरीके का कोड ही लगे, तो उसके लिए फॉर्मेटर्स यूज़ होते हैं। इन शॉर्ट बोलूँ तो आपका कोड जो है ना थोड़ा ब्यूटीफाई हो जाता है। तो सबसे फेमस है यार Prettier करके, तो ये यूजुअली सब प्रोजेक्ट्स में फ्रंट एंड के यूज़ होता है। ये जैसे कि मैं एग्जांपल दिखा पा रहा हूँ आपको, एक ही एरे है ऑब्जेक्ट के अंदर, उसको ये Prettier क्या करेगा कि प्रॉपरली फॉर्मेट कर देगा ताकि मोर रीडेबल फॉर्मेट में आ जाए। और भी आप ऐसी कॉन्फ़िगरेशन पास कर सकते हैं Prettier में, जैसे कि टैब्स अलाउ करनी है करनी, सेमी कॉलन अलाउ करने नहीं करने, और भी बहुत सारी चीज़ें जिसकी वजह से आपका कोड बेस एकदम ऑसम रहता है और हर डेवलपर जो अलग स्टाइल में कोड करता है वो एक स्टैंडर्ड स्टाइल में आ जाता है। और ऊपर से सबसे अच्छी बात है कि आप भी जब भी आप कोई कोड कमिट करते हो ना गिट वगैरह में, उससे पहले आप ये रन कर सकते हो तो आपकी आपकी फॉर्मेटिंग अच्छे से हो जाए और एकदम आपका कोड प्यारा प्यारा हो जाए। तो दूसरा आपका टास्क रनर्स। तो टास्क रनर नाम जैसे बता रहा है कि आपका कोई भी टास्क होता है ना उसको रन करते हैं। अब ये ऐसे दो वर्ड बताने में तो बहुत ईजी हो गया, पहले इसके लिए बैकग्राउंड बताना पड़ेगा। अब जैसे कभी भी आप कोई प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट करते हो ना, मान लो आप रिएक्ट जेएस का सर्वर चला रहे हो आपने, ठीक है, रिएक्ट ऐप स्टार्ट कर दिया, ठीक है, उसमें बैकग्राउंड में क्या होता है मैं वो बताता हूँ आपको। सबसे पहले वो आपकी जितने भी पैकेजेस हैं जो आपने इंस्टॉल कर रखे हैं, जितने भी आपने मॉड्यूल्स इंपोर्ट कर रखे हैं, वो सारे लेके आएगा। उसके बाद वो सारी आपकी जो एस सी एस एस आपने लिखी है या कोई भी सी एस एस आपने Pre प्रोसेसर वगैरह यूज़ करा है उसको कन्वर्ट करेगा सी एस एस में। आपकी अलग अलग टाइप की javascript अलग अलग कंपोनेंट्स हैं उनको कंपाइल करेगा javascript में और उनको मर्ज करेगा एक बड़े बंडल बड़े बंडल में, जो कि आपकी इतनी सारी फाइल्स की जगह एक ही हो पाए। तो वैसे तो ये काम बंडलर का होता है, बट टास्क रनर क्या कर सकता है, ये सारे के सारे काम ना आपके ऑटोमेट कर सकता है। अब इसके बाद बात करूँ कि जैसे आपको डेवलपमेंट सर्वर चलाना होता है या आप कोड में कोई चेंज करो तो आपका डेवलपमेंट सर्वर अपने आप अपडेट हो जाए, आपको चेंजेस दिखाता रहे। या फिर उसके बाद आपने प्रोडक्शन रेडी फाइल बनानी होती है कि प्रोडक्शन पे इसको कंप्रेस करके अगलीफाई करके एकदम ही फाइल को लाइव ले जाओ। वो सारे के सारे काम अगर आप खुद मैनुअली करने लगो हर बार तो कितना टीडियस एक्टिविटी हो जाएगी। अगर मान लो मैं पंद्रह मिनट यही काम करता रह जाऊंगा और फिर कोड तो मैंने लिख लिया, इसी में मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। तो ये सारे के सारे जो सिरदर्दी वाले काम होते हैं, रिपीटेड काम होते हैं, ब्रेनलेस वाले, तो ये सब आप टास्क रनर्स की मदद से ऑटोमेट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात कि अलग अलग एनवायरनमेंट लाइक डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के लिए, प्रोडक्शन एनवायरनमेंट के लिए आप अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन भी दे सकते हो कि किस चीज़ में कौन सा टास्क रन करना है। तो अभी सबसे फेमस बात करूँ तो यार सबसे ज़्यादा जो आ, पिछले दस पंद्रह सालों में यूज़ हो रहा था वो हो रहा था आपका गल्प। गल्प, जे क्वेरी, बूटस्ट्रैप के जितने भी प्रोजेक्ट्स होते थे उनमें सबको एस सी एस एस वगैरह फाइल्स को, उसमें आप गल्प को पूरा स्क्रिप्ट लिख के बताते थे कि भाई पहले तू एस सी एस एस file उठा, उसको सी एस एस बना, फिर तू javascript की कॉन्फ़िगरेशन फाइल उठा, उसमें सारी फाइल्स को एक फाइल में कन्वर्ट कर, फिर उन सबको बंडल कर, मिनीफाई कर, अगलीफाई कर, फिर उसको रीनेमिंग कर, प्रॉपर वो सारा काम करता था। तो गल्प में एक प्रॉब्लम थी यार, उसकी कॉन्फ़िगरेशन करना थोड़ा हेक्टिक था।
क्योंकि N P M तो हम ऑलरेडी यूज कर ही रहे थे, तो क्यों ना मैं नोड जे एस के थ्रू एक स्क्रिप्ट ही रन करवा दें N P M के थ्रू। तो उसके बाद आया आपका इसको रिप्लेस करने के लिए N P M script. तो इसमें क्या होता है, बनी बने आपकी जैसे रिएक्ट स्क्रिप्ट करके रिएक्ट जे एस का लाइब्रेरी आती है, तो उस पैकेज को इंस्टॉल्ड होता है डेवलपमेंट में ही बाय डिफॉल्ट रिएक्ट के अंदर जब आप प्रोजेक्ट बनाते हो तो उसके अंदर सब कुछ लिखा होता है कि यार ये आपका कन्वर्जन करना है, ये मॉड्यूल्स इंपोर्ट करने हैं, ये डेवलपमेंट सर्वर चलाना है, ऐसे प्रोडक्शन सर्वर बनाना है, ऐसे प्रोडक्शन फाइल्स बनानी है, तो वो सब आपके लिए कर देता है। आपको बस लिखना होता है N P M start. अब N P M start क्या करता है, उसके अंदर स्टार्ट के फोल्डर के अंदर इंडेक्स डॉट जे एस ढूंढता है और उसके अंदर ये चार पांच चीज़ें अलग अलग फंक्शन लिखे होते हैं, उन सबको कॉल करता है और आपको बस वेट करना होता है और ये एकदम आपके लिए सब कुछ चुटकियों में कर देता है। तो ये सारी चीज़ें आप स्क्रिप्ट में लिख सकते हो। इसको सिंपल ऐसा समझो कि आपने कोई भी चीज़ जो आ, एक स्क्रिप्ट में आप पूरी दो सौ लाइनों की स्क्रिप्ट लिख रहे हो, वो बनी बनाई इसके अंदर कन्वर्ट हो गई, अब ये सारे के सारे काम कर देगा। इवन मान लो आप कोई कोड में चेंज कर रहे हो तो एकदम वो लाइव अपडेट होना चाहिए आपके डेवलपमेंट सर्वर में, तो वो सब ही हैंडलिंग करके रखता है कि भाई कोई फाइल पे वॉच लगा देगा, कोई जैसे चेंज हो रहा है तो ये सारे के सारे जो काम थे ऑर्डर से वो सारे के सारे दोबारा कर देगा। तो आपकी सिरदर्दी बिल्कुल खत्म, आप सिर्फ अपना कोड लिखने में फोकस करो, बाकी सारे बैकग्राउंड के बिहाइंड the scenes काम ही टास्क रनर कर देते हैं। तो तीसरा हम बात करने वाले javascript मॉड्यूल बंडलर्स की। तो यार पहले क्या होता था ना, पहले आपका मान लो दस पेज है, आप दस पेज पे जाके आप पहले क्या करते थे, आप जे क्वेरी इंपोर्ट करते थे, आप बूटस्ट्रैप इंपोर्ट करते थे, आप रिएक्ट जे एस की जो एक javascript फाइल आती थी वो इंपोर्ट करते थे। तो हर पेज पे मान लो एक का भी पैकेज अपडेट करना होता था तो हर पेज पे जाके चेंज करो। ये तो मैंने बहुत छोटी बात करी है। अगर कोई बड़ा प्रोजेक्ट हो ना, जैसे बहुत बड़ी कोई कंपनी ले लो फेसबुक वगैरह, उसमें दस एनिमेशन होती हैं, दस स्लाइडर होते हैं, और दस तरह की चीज़ें होती है, सर्च वगैरह होती है, तो उसमें आप डिपेंडेंसी सोचो कि पंद्रह javascript तो बाहर की लाइब्रेरी लाइब्रेरी है जो हर जगह आपको इंपोर्ट करनी पड़ती थी, और फिर ब्राउजर उतना ही बिजी हो जाता था उन पंद्रह की पंद्रह को डाउनलोड करने में, एक के बाद एक अटके रहती थी, कोई अगला डाउनलोड ही नहीं हो पाता था। तो वहाँ पे ब्राउजर भी खराब हो जाता था, डाउनलोड कर करके परेशान होता था, और यूज़र का एक्सपीरियंस भी खराब होता था। तो अब लोगों ने सोचा कि यार क्या ऐसा करा जाए कि इतनी सारी फाइलें डाउनलोड करा के सिर्फ काम की इंपोर्ट कराई जाए और जरूरत पड़ने पर रिक्वायरमेंट पे डाउनलोड करी जाए और इतनी सारी फाइल्स को एक में मर्ज कर दी जाए। अरे मैगी में पेरी पेरी और टमाटर का टेस्ट। तो thank you bye. आप वीडियो में अभी मैगी का सॉरी गाइस, पेट पूजा। हाँ, तो बहुत सारे डेवलपर ने सोचा कि यार हर प्रोजेक्ट में ही करना पड़ रहा है फालतू का काम, तो एक मॉड्यूल बंडल लिखते हैं जो कि सारी पंद्रह फाइल उठाएगा, उनको एक में कन्वर्ट कर देगा, सारी css की दस पंद्रह फाइल उठाएगा, एक में कन्वर्ट कर देगा और अलग अलग उनके वर्जन बना देगा। लाइक ये जो हर पेज पे आ रही है उनकी ये आ, फाइल बन गई, जो पेज स्पेसिफिक है उनकी ये फाइल बन गई, इस पेज पे होनी चाहिए, और ये डिपेंडेंसी भी वो खुद ही मेंटेन करके रखेगा ताकि हर पेज में वो खुद ही इंजेक्ट कर पाए भाई कि तुझे ये स्क्रिप्ट चाहिए, ले मैंने दे दी, अपने आप यूज़ कर।
एक्स्ट्रा मैं तुझे दूंगा ही नहीं जब तक तुझे चाहिए ना हो। तो ये सारा दिमाग उसको मेंटेन करने में, उसको अपने पास ये सारा ग्राफ मेंटेन करके रखना पड़ता था, जिसको बोला जाता है आपका सोर्स मैप भी बोला जाता है, जहां से वो एंट्री करता है आपकी फाइल को कन्वर्ट करना, रीड करना और बाकी फाइल से मर्ज करना, उस सारे एंट्री पॉइंट से लेकर एग्जिट पॉइंट तक वो सारा ग्राफ मेंटेन करता है, जो कि बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, बट डिबगिंग करने में हेल्प करता है वही, ठीक है। ना ही ये डेवलपमेंट में यूज होता है बल्कि प्रोडक्शन में भी यूज होता है, ठीक है। एग्जाम्पल आपने इमेजेस देख ही ली होंगी, जो भी एग्जाम्पल आपके सामने आया था। तो जी मार्केट में तीन चार बहुत फेमस मॉड्यूल बंडल्स है। सबसे पहला जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो है Webpack, उसको तो अब तक कोई बीट नहीं कर पा रहा है, जैसे कि आप ग्राफ में देख पा रहे हैं। दूसरा रोलअप है, पार्सल है, वाइट है, ई एस बिल्ड है, और भी बहुत सारे हैं जो अभी नए आ रहे हैं, और अलग अलग फ्रेमवर्क स्पेसिफिक भी हैं कुछ, वाइट वगैरह की बात करूँ जो और फास्ट भी हैं, बट अभी भी इतनी उनकी सपोर्ट नहीं है कि सब पैकेजेस के साथ वो काम कर पाएँ, तो अभी वो थोड़ा लैक कर रहे हैं। तो अभी Webpack भी अपने आप में बहुत फास्ट हो गया, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स हो गई है, कोड को इतना बढ़िया बना देता ना वो कंप्रेस करके, अगलीफाई करके, कि आपको कोई और फीचर की जरूरत ही नहीं है। अगर आपको Webpack में और डिटेल में कॉन्फ़िगरेशन जा, जाननी है तो आप उसके डॉक्स में देख सकते हैं, बट डॉक्स बहुत बड़े हैं, एक फ्रेशर को उसमें जाने की जरूरत नहीं है, बस ऊपर ऊपर से जान ले कि Webpack काम कैसे करता है, एग्जाम्पल के थ्रू, इमेजेस के थ्रू आपने समझ लिया होगा। तो जी अब बात कर लेते हैं ट्यूटोरियल्स के बाद में। तो सबसे पहले आता है आपका eslint और Prettier इंटीग्रेट करने का रिएक्ट जेएस के प्रोडक्ट में। तो वो ना यार एक बीस मिनट का ट्यूटोरियल है, आप सीधा जाके सर्च कर सकते हैं eslint और Prettier रिएक्ट। उसमें आपको सेकंड नंबर पे ट्यूटोरियल मिल जाएगा ट्रावर्सी मीडिया का। ट्रावर्सी मीडिया बहुत बढ़िया है अपने आप में, अगर आप ट्यूटोरियल्स कभी भी सीखना चाहते हो तो। तो उसके थ्रू आप अपना प्रोजेक्ट्स में इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट जो नॉर्मल प्रोजेक्ट है ना उसको एकदम प्रोडक्शन लेवल क्वालिटी का कोड बेस बना सकते हैं, जस्ट ये बीस मिनट लगा के। उसके बाद बात करें जी टास्क रनर्स की, तो टास्क रनर्स आपको खुद नहीं लिखने पड़ते, बहुत ज़्यादा आपके कोड में कॉम्प्लेक्सिटी हो तो आपके सीनियर ही लिख रहे होंगे, तो फ्रेशर आप टेंशन मत लो। स्टिल आप जानना चाहते हो तो नोड जेएस आपको थोड़ी बहुत सीखनी पड़ेगी, उसके थ्रू आप टास्क लिख सकते हैं और कॉल करा सकते हैं, तो वो सीख लेना, अदरवाइज इग्नोर कर दो। थर्ड है आपका Webpack के बारे में। तो Webpack के बारे में भी आपको बस इंट्रो इंट्रो जानना है, क्या होता है, कैसे काम करता है। ये बारह मिनट की वीडियो है, मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, कोड स्टेप बाय स्टेप की। ये ट्यूटोरियल्स हैं, अदरवाइज नीचे Webpack भी है, Webpack काम कैसे करता है, बट ये थोड़ी पुरानी है। ऊपर ट्यूटोरियल्स है, अगर आप कभी इन फ्यूचर देखना चाहो तो उसके बारे में ये ट्यूटोरियल फॉलो कर लेना, सब कुछ सिखा देते हैं कोड में, code by step by step है, इसमें सब सिखा देते हैं। I hope कि आपको अच्छा लगा हो सब कुछ, क्योंकि कभी ना कभी ना यार एक जब आप फ्रेशर से सीनियर बनते हो ना, तो या फिर ऐसी कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है प्रोजेक्ट में, तो ये सारी चीज़ें आपको यूज़ करनी करनी पड़ती है, और हो सकता है इंटरव्यू में पूछ लें, बहुत कम पूछते हैं बट हो सकता है पूछ लें। वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर लाइक कर देना, कमेंट में बताना कि कैसी लगी। अगला हम एडवांस javascript का कुछ ना कुछ लेके आते रहेंगे सीरीज में। ये प्लेलिस्ट है, आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं अगर आप फ्रंट एंड सीख रहे हैं तो। सब्सक्राइब करके जरूर जाना अगर ऐसी आप अपनी फ्रंट एंड की नॉलेज को अपडेट करना चाहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।